हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता संपूर्ण अध्ययन पार्ट टू, जो कि दोस्तों पार्ट वन में जो पोर्शन बचे थे उसके बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों आप सभी को ये जान लेना चाहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता हर एक एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छा से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में डिटेल से देखेंगे। तो दोस्तों पार्ट वन में हमने इसके विस्तार के बारे में देखे थे, कहाँ पर कौन सा लोकेशन स्थित है उसके बारे में देखे देखे थे दोस्तों, ठीक है। तो इस पर एक बार नज़र डाल लेते हैं कि एक यहाँ पर कौन कौन से नदी हैं, कौन कौन से स्थान कहाँ कहाँ पर स्थित है, उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, उसके बाद आगे हम बढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पर आपको दिखाया था पश्चिम में जो है सुतकांगेडोर है, पूर्व में ये आसपास मेरठ वाले लोकेशन है जिसको आलमगीरपुर बोलते हैं। यहाँ पर दोस्तों दक्षिण में आपको नर्मदा नदी तक फैलाव देखने को मिलेगा और जम्मू में मांडा तक, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मेन मेन जो नगर हैं उसमें हम देखेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर hadappa देखने को मिलेगा, जो कि कहाँ पर है, ravi नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो दोस्तों और आगे देखेंगे हम Mohanzodaro कहाँ पर है, ये वर्तमान पाकिस्तान में है, जो कि सिंधु sindh नदी के किनारे वाले स्थान पर स्थित है। और साथ ही देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर rangpur lothal देखने को मिलेगा, जो गुजरात के गुजरात में स्थित है, ठीक है। और साथ ही दोस्तों ये चन्हूदड़ो आपको देखने को मिलेगा, जो कि sindh, वर्तमान sindh है, जो पाकिस्तान में है, वहाँ पर देखने को मिलेगा। banawali, कालीबंगन ये आसपास देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है मुख्य मुख्य जो है नगर के बारे में हम देख चुके हैं, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं हम। तो दोस्तों आगे देखेंगे आज हम जो है सिंधु घाटी सभ्यता के जो व्यापार के बारे में। तो दोस्तों क्या-क्या व्यापार करते थे सिंधु घाटी सभ्यता के निवासी, ठीक है। तो फर्स्ट देखते हैं दोस्तों, अनाज, वजन और माप, सील्स और यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट और की उपस्थिति व्यापार के महत्व का प्रतीक है, ठीक है दोस्तों। ये उस समय उपयोग किया जाता था और वस्तु विनिमय प्रणाली का व्यापक उपयोग किया जाता था। तो इसका मतलब ये हुआ, वस्तु विनिमय प्रणाली का मतलब है कि वस्तु के बदले में जो है वस्तु का जो है लेन देन करते थे यहाँ वाले, ठीक है। आगे देखते हैं, lothal, सुतकांगेडोर व्यापार के लिए प्रयोग किए जाने वाले बंदरगाह शहर थे, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन-कौन से lothal का lothal है और सुतकांगेडोर जो कि पश्चिमी इलाका है। तो ये दो बंदरगाह प्रमुखतया उपयोग किया जाता था, ठीक है। आगे देखेंगे व्यापार स्थल कहाँ कहाँ से व्यापार किया जाता था, वो है आपका अफगानिस्तान, ईरान, मध्य एशिया, ठीक है, मेसोपोटामिया सभ्यता से संपर्क के भी दर्शन होते हैं, ठीक है। मेसोपोटामिया वैसे इससे भी प्राचीन है, लेकिन उससे भी संपर्क के जो है हमको कुछ प्रमाण मिलते हैं, ठीक है। तो ये मेसोपोटामिया कहाँ पर स्थित है, जो कि वर्तमान इराक में जो है स्थित है, ठीक है। यहाँ यहाँ से क्या है इनका व्यापार होता था। आगे देखेंगे हम जो है इसका राजनीतिक संगठन, ठीक है, राजनीतिक स्ट्रक्चर इनका कैसे था। तो एक मजबूत केंद्रीय प्राधिकरण के माध्यम से प्राप्त सांस्कृतिक एकरूपता। तो ये हमें कैसे प्राप्त होता है कि जो सांस्कृतिक एकरूपता है उससे हमें पता चलता है कि एक मजबूत केंद्रीय प्राधिकरण के माध्यम से इनका जो है नियंत्रण होता रहा होगा। आगे देखते हैं, किसी मंदिर या धार्मिक संरचना की उपस्थिति के साक्ष्य नहीं पाए गए हैं, ठीक है। तो इस समय क्या है, कोई मंदिर प्राप्त नहीं हुआ है, ना ही धार्मिक संरचना जहाँ पर इन लोग बैठ के ऐसे करते थे जो है पूजा पाठ, ऐसे कोई साक्ष्य नहीं पाए गए हैं। hadappa संभवतः व्यापारिक वर्ग द्वारा शासित था। इस प्रकार से क्यों अनुमान लगाया गया है, क्योंकि व्यापारिक जो वर्ग है, क्योंकि ये सभी लोग क्या है व्यापार में संलग्न होते थे और सबसे मुख्य दर्जा क्या है व्यापारियों को होता था, इसलिए ऐसे अनुमान लगाया जाता है कि hadappa sabhyata सामान्यतः जो है व्यापारिक वर्ग द्वारा शासित रहा होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, हथियारों का प्रयोग के ज़्यादा साक्ष्य नहीं मिले हैं, ठीक है। जो है जो हथियार बनाए जाते थे सामान्यतः पत्थर के होते थे या फिर लकड़ी के, ठीक है। आगे देखते हैं धार्मिक प्रथाएं, इनका क्या-क्या मान्यता था, किस चीज़ों पर विश्वास करते थे, उसके बारे में डिटेल से देखते हैं। तो धार्मिक प्रथाएं में है देवी माता की टेराकोटा की मूर्ति प्रमुखतः और लगभग hadappa में जो है काफ़ी लोगों के घरों में जो है पाए गए हैं, ठीक है। देवी माता जिसको मातृ देवी की मूर्ति बोला जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, फल्लू और योनि पूजा होता था, ठीक है, योनि जो है लिंग पूजा होता था। आगे देखते हैं, पशुपति महादेव की मूर्ति उनके पैरों के पास दो हिरण, ठीक है, सहित हाथी, बाघ, गैंडे और एक सांड से घिरी हुई पाई गई है। तो इस प्रकार से क्या है, इन लोग जो है पशु की भी पूजा करते थे, ठीक है। पशुपति महादेव को जो है इनके सेंटर में जो है दर्शाया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं, पेड़ और पशु की पूजा जो होती थी, ठीक है, पेड़ में कौन-कौन से पेड़ों की पूजा होती थी, जैसे कि पीपल के पेड़ की पूजा के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, गैंडे के रूप में एक सींग वाले यूनिकॉर्न और उबड़ सॉरी कुबड़ वाले सांड की पूजा सामान्य रूप से दिखती है, ठीक है। यह क्या है ज़्यादातर देखने को मिला है, जो कि एक सींग वाले जो है यूनिकॉर्न और कुबड़ वाले सांड की पूजा के जो है प्रमाण मिले हैं। आगे देखते हैं, भूत और आत्माओं को भगाने के लिए ताबीज का प्रयोग किया जाता था। तो जो है इस ऐसे जान पड़ता है कि जो ताबीज का उपयोग करते थे क्या है भूत और आत्माओं को भगाने के लिए होता था। इस प्रकार से जो है इन्होंने भूत प्रेत पर भी इनका जो है कुछ मान्यता था, ठीक है। आगे देखते हैं, hadappa की लिपि जो है कैसे था, sindhu ghati sabhyata का जो है लिपि था। hadappa की लिपि पिक्टोग्राफिक था, ठीक है, पिक्चर फॉर्म में होता था, ठीक है, पिक्चर के फॉर्म में होता था, पिक्टोग्राफिक होता था, ज्ञात थी, लेकिन अब तक इसकी व्याख्या नहीं हो पाई है, ठीक है। तो आ, उस समय वाले लोग जो है जो है लिपि का तो प्रयोग करते थे, लेकिन उसका जो है अभी तक कोई अध्ययन नहीं कर पाए हैं। तो इसका अभी काफ़ी सारा अध्ययन करने का जो है बाकी है। आगे देखते हैं, ये पत्थरों पर मिलती है और केवल कुछ शब्द ही प्राप्त हुए हैं, ठीक है। ज़्यादातर जो भी लिपि है कहाँ पर प्राप्त हुए हैं, पत्थरों पर मिलती है और कुछ ही शब्द प्राप्त हुए हैं। hadappa की लिपि भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे पुरानी लिपि है, ऐसे आ, मतलब मालूम पड़ता है जो क्या है भारतीय उपमहाद्वीप में क्या है सबसे पुरानी लिपि है hadappa की जो लिपि है, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास कुछ मुहरें हैं जो कि sindhu ghati sabhyata में जो है इनका मुख्यतः उपयोग होता था। और मुहर पे क्या है किसी जानवर का जो है पिक्चर होता था, ठीक है। और अधिकतर जो मुहरें प्राप्त हुए हैं वो जो है आयताकार वाले प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं जो है वर्गाकार जो है मुहरें भी मिले हैं और साथ ही जो है गोलाकार मुहरें भी प्राप्त हुए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो उपयोग होता था वो होता था आयताकार मुहरों का, ठीक है। आगे देखेंगे वजन एवं मापन के लिए क्या उपयोग करते थे इन्होंने, तो फर्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, व्यापार और वाणिज्य आदि में निजी संपत्ति के खातों की जानकारी को रखने के लिए मानकीकृत भार और मापन की इकाई का उपयोग होता था। और उस इकाई का क्या है, तौल की इकाई सोलह के गुणज में थी, जैसे कि आठ, सोलह, बत्तीस इस टाइप से, ठीक है, जो कि सोलह के गुणज वाले थे, ठीक है। hadappa में मिट्टी के बर्तन कौन कौन से मिले हैं, पेड़ों और गोलों की आकृति सहित अच्छी तरह निर्मित मिट्टी के बर्तनों की तकनीक प्राप्त हुई है, ठीक है। इस समय काफ़ी अच्छा बर्तन बनाते थे जो कि मिट्टी के बर्तन थे, घड़ा वगैरह, ठीक है। आगे देखते हैं, लाल रंग के बर्तनों पर काले रंग के डिजाइन का चित्रण मिलता है, ठीक है। आगे देखेंगे इसके चित्र के बारे में, ठीक है। सिल्स सिल्स देख लेते हैं। सिल्स का प्रयोग व्यापार या पूजा के लिए किया जाता था। सिल्स पर भैंस, सांड, बाघ आदि के चित्र पाए गए हैं, ठीक है। इस प्रकार से देख सकते हैं। और चित्र देखते हैं, एक नग्न महिला की कांस्य की प्रतिमा और दाढ़ी वाले आदमी की सैल खट्टी या फिर स्टी स्टीटाइट प्रतिमा मिली है, ठीक है। उसको देख लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे इस प्रकार से उस समय जो है घड़ा बनाया जाता था, मटका बनाया जाता था, ठीक है। तो जो कि क्या है, लाल रंग में काले का प्रयोग करके बनाया जाता था। और यहाँ पर और भी देख सकते हैं, तो इस प्रकार से देखिए काफ़ी अच्छा जो है कारीगरी जो है शिल्पकारी किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से काफ़ी अच्छा बर्तन बनाते थे उस समय। आगे देखेंगे टेराकोटा मूर्तियाँ, ठीक है। टेराकोटा मूर्तियाँ में क्या क्या मिली हैं हमें, तो टेराकोटा में है आग में पक्की मिट्टी, ठीक है, खिलौनों या पूजा की वस्तुओं के रूप में उपयोग किया जाता था। और hadappa में पत्थर का भारी काम देखने को नहीं मिला, ठीक है। जो है hadappa sabhyata में है जो है पत्थर का बहुत ज़्यादा उपयोग नहीं किया गया। उससे पहले जो है औजार के लिए मुख्यतः बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता था, जो कि पाषाण काल में, ठीक है, पाषाण, पूरा पाषाण काल में यूज किया जाता था, जो पत्थर के खराब कलात्मक कार्यों को दर्शाता है, ठीक है। इस समय पत्थर का प्रचलन थोड़ा कम हो गया था, ठीक है। इस समय कांस्य, ताम्र वगैरह का अच्छे से उपयोग किया जाने लगा, साथ में सोने वगैरह भी कुछ इसमें देखने को मिला, सोने चांदी वगैरह है, ठीक है। आगे देखते हैं उत्पत्ति, परिपक्वता और पतन, ठीक है। क्या क्या कैसे इनका आगे का जो कार्य चला उसके बारे में देख लेते हैं। तो पुरानी हड़प्पा बस्तियां नीचे का sindh प्रांत, बलूचिस्तान और कालीबंगन इस प्रकार से पाए गए थे, ठीक है। पुरानी जो है हड़प्पा बस्तियां कौन कौन सी थी? sindh प्रांत, बलूचिस्तान और कालीबंगन में देखने को मिली, जो कि नीचे का पोर्शन था, ठीक है। परिपक्व hadappa में देखते हैं कौन कौन से थे। उन्नीस सौ ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व के आसपास वाला जो है परिपक्व hadappa sabhyata देखने को मिला। सभ्यता के पतन के कारण देख लेते हैं क्या क्या कारण थे जो है इसके पतन के, ठीक है। तो फर्स्ट देखते हैं निकट के रेगिस्तान, ऐसे अनुमान है कि इसका कोई आ, मतलब आ, कोई क्या बोलना चाहिए, इसका कोई प्रूफ नहीं है, तो ठीक है इस प्रकार से, लेकिन एक अनुमान के अनुसार इनका जो है पतन किस प्रकार हुआ होगा इसके कुछ कारण बताए जाते हैं कुछ वैज्ञानिकों के द्वारा, ठीक है। तो फर्स्ट देख लेते हैं निकट के रेगिस्तान के विस्तार के कारण खारेपन में बढ़ोतरी के फलस्वरूप प्रजनन क्षमता में कमी हुआ होगा, या फिर सेकंड ये भी है भूमि के उत्थान में अचानक गिरावट से बाढ़ का आना, या इसका मतलब क्या है, जैसे कि कई बार क्या हो जाता है, आ, मिट्टी क्या है नीचे धंस जाता है तो ऊपर से बाढ़ आया हुआ, इस टाइप से अनुमान लगाया जाता है, ठीक है। या फिर तीसरा कारण हो सकता है भूकंपों ने sindhu sabhyata के दौरान परिवर्तन किए होंगे, या फिर hadappa sabhyata आर्यों के हमलों से जो है नष्ट हो गई होगी। तो इस प्रकार से बहुत सारे अनुमान लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर यह भी देखने को मिलता है कि जो है hadappa sabhyata के जो पुराने चीज़ें हैं जो आज भी भारतीय संस्कृति में जो है देखने को मिलता है, इसके आधार पे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि जो है hadappa sabhyata का जो भी सांस्कृतिक महत्व है वो आज भी भारतीयों के जीवन में जो है बसा हुआ है और जो है भारतीय जो संस्कृति में इसका समामेलन हो गया है, ठीक है। ये इसका जो है सही आंसर हो सकता है, ठीक है। आगे देखेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मातृदेवी की मूर्तियाँ हैं, ठीक है, इस प्रकार से बना होता था, ठीक है। तो ये काफ़ी बहुत लार्ज स्केल पे पाया गया है, ठीक है। तो जिसको क्या है वहाँ पर संपन्नता का निशानी माना जाता था, ठीक है। आगे देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारा मूर्तियाँ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नृत्य करती एक जो है लड़की की तस्वीर है, ठीक है। और आपको कुबड़ वाले सांड का, यहाँ पर एक सिंग वाले यूनिकॉर्न का आपको देखने को मिलेगा, दाढ़ी वाले पुरुष का यहाँ पर मूर्ति है, ठीक है। तो इस प्रकार से काफ़ी सारा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर कुछ जैसे लिपि वगैरह हैं, चित्राक्षर लिपि जो कि पढ़ा नहीं जा सके है, इस प्रकार से आपको मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। और बात का जो शहरी चरण है उसके बारे में कुछ देख लेते हैं। तो 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व के आसपास का जो दौर था उस समय क्या हुआ, उप सिंधु सभ्यता जिसको सब इंडस कल्चर कहा गया, प्राथमिक ताम्र जो है मिला इस समय। बात की hadappa sabhyata के विभिन्न चरणों में आहार सभ्यता, मालवा सभ्यता और जारवा सभ्यता का विकास इस समय हुआ, ठीक है। इस प्रकार से आगे का जो है दौर चला। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं Sindhu ghati sabhyata है, काफ़ी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आई होप कि मेरा ये लेक्चर समझ आया होगा आपको। और ये हमारा sindhu ghati sabhyata का दूसरा और आखिरी वीडियो था। और जो है इसमें हमने लगभग sindhu ghati sabhyata के सभी पोर्शन को हमने कवर कर लिया है। तो आई होप कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा। आप सभी को मेरे तरफ से धन्यवाद और जय हिंद।